पेट में फिर कब्जी कब्जियत रहने लग गई है, पता भी नहीं चलेगा उनको nightfall हो जा रहा है। नाभि जो हटना होता है उसको हम आयुर्वेद में। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपके पेट में समस्या रहती है, यानी कि आपके पेट में कब्ज रहती है या गैस की समस्या रहती है, साथ में आपको टेंशन, डिप्रेशन और चिड़चिड़ापन रहता है, या फिर आपको पेट से संबंधित कोई भी गंभीर समस्या है, तो मैं आपको कुछ मेडिसिन का प्रयोग बताऊंगा और साथ में आपको खाने पीने रहने का तरीका बताऊंगा। तो मेरा नाम है सचिन कुमार, आप देख रहे हैं health mastery यूट्यूब चैनल। दोस्तों मैं एक न्यूरोथेरेपिस्ट हूँ और नेचुरोपैथी और न्यूरोथेरेपी से आप लोगों का इलाज करता हूँ। मेरा क्लिनिक है काशीपुर उत्तराखंड में। दोस्तों अभी मेरे पास कुछ मेडिसिन है और ये मेडिसिन बड़ी इफेक्टिव है उन लोगों के लिए जिनके पेट में गंभीर समस्या रहती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमारे पेट में ये कब्जियत या फिर लूज मोशन होने के रीजन क्या हो सकता है। देखिए, जब भी हमारे पेट में कब्ज होती है या फिर लूज मोशन होता है तो हम डॉक्टर को दिखाते हैं या किसी चिकित्सक को दिखाते हैं, तो सबसे पहले जो चिकित्सक है, जो डॉक्टर है, वो हमें बताएगा कि आपके पेट में या तो इन्फेक्शन हो गया है, या फिर आपकी आंतों में सूजन आ गई है, या फिर आपका लीवर काम नहीं कर रहा है, या फिर पैनक्रियाज काम नहीं कर रहा है। हो सकता है कि आपकी आंतों का पेरिस्टेटिक मूवमेंट कम हो गया हो। पेरिस्टेटिक मूवमेंट क्या होता है? आंतों की चाल कम हो गई हो। तो ऐसे में कुछ चीज़ें डॉक्टर जो हैं गंभीर समस्या बता देते हैं। तो उसके पीछे मतलब वास्तव में हो सकता है कि आपको वही समस्या हो रही हो, मगर उसके पीछे के बहुत सारे रीजन भी हो सकते हैं। जैसे अगर किसी के पेट में सबसे ज़्यादा मैं अगर जो पेशेंट देखता हूँ, जो पेट के पेशेंट आते हैं, उनके अंदर सबसे ज़्यादा समस्या जो मेरे को लगती है वो लगती है कब्जियत की, और साथ में लूज मोशन भी हो जाता है कुछ लोगों को। तो उनके अंदर जो शुरुआती जो लक्षण होते हैं वो उनको कुछ थोड़ी बहुत कब्ज रहेगी और टेंशन डिप्रेशन सा रहेगा। यह समस्या कुछ समय बाद बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती है। तो इसके पीछे का रीज़न हो सकता है या तो फिर वो उल्टा सीधा खा रहे हैं, या फिर उनके पेट की नेवल मतलब नाभि हट गई है। नाभि जो हटना होता है उसको हम आयुर्वेद में या फिर नाड़ी मर्दन क्रिया में या फिर योगा के माध्यम से मतलब इन इन चीज़ों में हम इसको ठीक कर सकते हैं, इन चीज़ों में ही इसको डायग्नोस कर सकते हैं। अगर कहीं आप एलोपैथिक दवाइयाँ खा रहे हैं, होम्योपैथिक दवाइयाँ खा रहे हैं, तब आपको चिकित्सक जो है इसके बारे में नहीं बताएगा, ना ही वो इसका डायग्नोस कर पाएगा, क्योंकि ये एलोपैथिक होम्योपैथिक इससे बिल्कुल अलग है। नाभि का हटना जो होता है वो केवल आयुर्वेद में हम ठीक कर सकते हैं या फिर योगा या फिर नाड़ी वेद आपको कोई बता सकता है। तो ये एक भारतीय चिकित्सा पद्धति के अंदर ही हम इसको ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने कुछ योगा, कुछ वीडियो अपने चैनल पर डाले हुए हैं। मगर दोस्तों एक सबसे बड़ा रीजन होता है जिनके पेट में कब्ज या फिर गैस या लूज मोशन की समस्या होती है, nightfall. night fail जो होता है अपने आप में एक इतनी गंभीर समस्या है। अगर आपको कुछ दिन लगातार nightfall होने लग जाए तो आपको आईबीएस बहुत खतरनाक वाला हो सकता है, जिसमें आपको कब्जियत भी रहेगी, टेंशन, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन भी रहेगा। तो nightfall क्या होता है कि रात को सोते समय आपका जो वीर्य है वो वो स्खलन हो जाएगा, मतलब सोते सोते आपको स्वप्न दोष हो जाएगा और सोते सोते ही आ, आपका आ, जो nightfall हो जाएगा उसमें आपको आ, उस रात में तो कई बार पता भी नहीं चलता है। कुछ लोगों को इतनी खतरनाक बीमारी हो जाती है कि रात में सोते सोते उनको पता भी नहीं चलेगा, उनको nightfall हो जा रहा है और फिर आ, बाद में पता चलता है कि उनके पेट में फिर कब्जियत कब्जियत रहने लग गई है और ये हो सकता है लूज मोशन रहने लग गया हो, बहुत ज़्यादा टेंशन डिप्रेशन में वो लोग रहने लग जाते हैं और साथ में कमजोरी होने लगती है और उनके कमर के निचले वाले भाग में हो सकता है कि दर्द होने लग जाए और चेहरे पर रूखापन आ जाता है। तो ऐसे में कुछ मेडिसिन है, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये लाइकोपोडियम है, लाइकोपोडियम मदर टिंचर, इधर की साइड में आपको फोटो दिख रहा होगा, ये लाइकोपोडियम मदर टिंचर होती है, डॉक्टर रेकवेक की आपको खरीदनी है। ये आपको सुबह शाम 10 बूंदे आधे कप पानी में लेनी है, मतलब सुबह को 10 बूंदे और शाम को 10 बूंदे आधे कप पानी में लेनी है। और एक ये मेडिसिन है selenium three X, selenium three X बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आपको सुबह दोपहर शाम इसकी गोलियां चूसनी होती हैं। इधर की साइड में आपको दिख रहा होगा इस प्रकार की ये कुछ मेडिसिन होती है, ये देखिए ये कुछ इस प्रकार की गोलियां होती हैं, ये कुछ इस प्रकार की गोली होगी, वो आपको आ, लेनी है। ये इस प्रकार की गोली होती है, ये आपको डायरेक्ट जीभ पर डाल के चूसनी है। सेलेनियम थ्री एक्स आपको खरीदनी है, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। सुबह दोपहर शाम आप इसको लेंगे। आपको अगर nightfall होने की वजह से समस्या हो रही है, तो जो कब्जियत हो रही है, जो टेंशन डिप्रेशन आपको बना हुआ है nightfall होने की वजह से, वो आप मान के चलिए कि तीन चार दिन के अंदर आपका प्रॉपर ठीक हो जाएगा। पर ये मेडिसिन आपको कम से कम एक या डेढ़ या दो महीने तक आपको रेगुलर लेनी है। जैसे जैसे आपकी प्रॉब्लम ठीक होती जाएगी, मान लीजिए पंद्रह दिन बीस दिन में आपका जो nightfall की समस्या है, जो रात में वीर्यस्खलन की समस्या हो रही है, वो पंद्रह दिन में अगर आपको ठीक हो जाती है तो ये गोलियां और दवाई की मात्रा कम कर देंगे। फिर आप इसको केवल सुबह दस बूंदे ले सकते हैं, जो ये वाली जो मैंने आपको दो टाइम बताई है, दस बूंदे सुबह और शाम को, ये केवल आप सुबह या फिर शाम को, फिर केवल एक बार लीजिएगा दस बूंदे, आप ऐसा कर सकते हैं। और ये जो गोलियां मैंने आपको सुबह दोपहर शाम तीन टाइम बताई हैं, पंद्रह या बीस दिन बाद आप इसको दो टाइम कर दीजिएगा, फिर एक टाइम कर दीजिएगा केवल रात को, उसके बाद ख़त्म कर सकते हैं। पंद्रह दिन तीन टाइम सुबह दोपहर शाम, फिर पंद्रह दिन आप सुबह शाम ले सकते हैं, फिर पंद्रह से बीस दिन या एक महीना आपको आप केवल इसकी एक गोली ले सकते हैं। तो आप इस प्रकार से ये लीजिए मेडिसिन, आपकी जो पेट की समस्या है, जो भी आपको nightfall की समस्या है, जिसे हम स्वप्न दोष भी बोलते हैं, वो खत्म हो जाएगा। आपको आईबीएस की जो प्रॉब्लम है पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी, टेंशन डिप्रेशन भी आपका ठीक हो जाएगा। और इस प्रकार की बहुत सारी वीडियो मैंने अपने इस चैनल पर डाली हुई है। मैं सचिन कुमार न्यूरोथेरेपिस्ट आपके लिए health से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लाते रहता हूँ। अगर आपको इस प्रकार की जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। फिर से मिलेंगे इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए सबको धन्यवाद।